काउंटर मामला बनाने
काउंटर मामले के लिए तो आप भी जाके पीट सकते हो यार। अंदर आपने अपने बच्चे पे अटैक किया था, आपको अपने एक साल के बच्चे से मोहब्बत नहीं है और आप अब कह रहे हो कि कोर्ट का बाबू भी झूठ बोल रहा है।
307 का मामला हमारे ऊपर बनाया गया। हम अपने एक साल के बच्चे
होगा कोर्ट का बाबू झूठ। आपको वकीलों के खिलाफ आरोप लगाना है, आपको जज के खिलाफ आरोप लगाना है, आपको अपने बच्चे को मारने का।
वायरल वीडियो हमारे पास सुरक्षित है। यदि आप आ,
मुझे क्या करना, आप रिकॉर्ड में लाओगे तो देखेंगे, मुझे पर्सनल थोड़े इंटरेस्ट है।
इसमें हमारे ऊपर एलिगेशन ये है कि हमने चैम्बर में घुसकर मार, मा, लात मतलब मारपीट की है, गाली गाली गलौज करी है
हाँ जी, तो कोई अपराध नहीं बनेगा।
लॉर्डशिप। लेकिन इसमें हमारा एक सौ पच्चीस व्यवहारी न्यायालय में हमारा 125 का मामला पेंडिंग चल रहा था, जिसमें हमारे बेटे के लिए चार हजार रुपये ऑर्डर किया था माननीय न्यायालय ने, तो जिसको लेकर के हमारे जो अधिवक्ता हैं उनके,
हम्म, हाँ हाँ। तो ये जो थे, जो कंप्लेनेंट है वो कौन है,
वो लॉर्डशिप advocate हैं लॉर्डशिप हमने जिनसे खर्चा अनावेदक के
किसके? अनावेदक, मतलब आपके कि रिस्पोंडेंट है।
नहीं, हमारे advocate के यस रिस्पोंडेंट
आरोप है कि आपने अपने विरोधी पक्षकार के अधिवक्ता पे हमला किया, ऐसा बोलो ना।
लॉर्डशिप हमने यस लॉर्डशिप, लेकिन इसमें ये है कि ये जो एफआईआर है, ये हमारे ये एफआईआर हमारे ऊपर ये चौदह पाँच दो हज़ार बाईस को, उसके पहले हमारे हमने एक एफआईआर इन, इनकी कराई थी पाँच पाँच दो हज़ार बाईस को, नौ दिन पहले, जिसमें हमें पूरे न्यायालय परिसर में व न्यायालय के अंदर हमारे साथ में मार मारा पीटी की गई, गाली गलौज की गई, जिस अधिवक्ता ने लॉर्डशिप दौड़ा दौड़ा कर मारा गया हमें न्यायालय के अंदर, जिसमें जिसका वीडियो सोशल मीडिया में वायरल हुआ, उस उस वायरल वीडियो के बिहाव में हम हमने एफआईआर करी।
हाँ। हम्म हम्म हम्म। किसने किया था? हाँ जी, आप बार काउंसिल में दौड़ा दौड़ा के मारा। अच्छा, तो कौन सा वायरल वीडियो है?
लॉर्डशिप वो वायरल वीडियो हमारे पास सुरक्षित है, यदि आप
मुझे क्या करना, आप रिकॉर्ड में लाओगे तो देखेंगे, मुझे पर्सनल थोड़े इंटरेस्ट है।
लॉर्डशिप वीडियो हमारे पास में है, अभी अभी हमने पेंड
नहीं, हमें ऐसा नहीं देखना है, आप पेश करो एफिडेविट के साथ।
लॉर्डशिप पेश कर देंगे हमें।
ठीक है, तो ऐसा अच्छा, और ये घटना इनके हिसाब से कौन कब की है
लॉर्डशिप इसमें एक लॉर्डशिप इनके हिसाब से चौदह पाँच दो हज़ार बाईस और हमारे साथ जो घटना हुई ये पाँच पाँच को ही है, मतलब इन्हें काउंटर मामला बनाने के लिए।
और आपके साथ की घटना है? तो ये मतलब अलग दूसरी घटना की बात कर रहे हैं, दूसरी घटना की बात कर रहे हैं, ये दूसरी घटना की बात कर रहे हैं।
हाँ
तो चौदह पांच को आ
लॉर्डशिप चौदह पाँच दो हज़ार बाईस को दूसरी घटना हुई है।
दूसरी घटना।
पहली पहली जो घटना हुई है वो पाँच पाँच को ही है, मतलब नौ दिन बाद काउंटर मामला बनाने के लिए। और लॉर्डशिप वो अपने जो आवेदक है वो अपने लॉर्डशिप बच्चे को लेकर के चैम्बर
हाँ हाँ, तो वकील साहब झूठ बोल रहे हैं? अरे मेरे भाई, वकील साहब झूठ बोल रहे हैं।
लॉर्डशिप काउंटर मामला बनाने।
अरे सीधा बोलो ना कि झूठ बोल रहे हैं, बोलो ना, क्या बोलना चाहते हो?
जी लॉर्ड जी लॉर्डशिप लॉर्डशिप काउंटर मामला बनाने के लिए
काउंटर मामले के लिए तो आप भी जाके पीट सकते हो यार, क्या काउंटर मामला बनाना?
एक साल
आज, आज आपकी पिटाई हुई, कल जाके आप पीटे आए,
एक एक साल के बच्चे को लेकर
कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो वकील साहब झूठ बोल रहे हैं कि नहीं बोल रहे, ये बताओ मेरे को।
लॉर्ड लॉर्डशिप बोल रहे हैं, ये इन्होंने मामला बनाया, इनका कहना है कि हमारे चैम्बर में आकर के हमने
सच बोल रहे हैं तो फिर क्या मुकदमा बचा आपका? क्या बोल रहे हैं, क्या बोल रहे हैं? झूठ बोल रहे हैं कि सच बोल रहे हैं?
लॉर्डशिप झूठ
धीरे नहीं, जोर से बोलिए, क्या बोल रहे हैं?
झूठ बोल रहे हैं, झूठ बोल रहे हैं।
हैं? झूठ बोल रहे हैं।
यस लॉर्डशिप।
अच्छी बात है। Issue notice, it is submitted by counsel for the applicant that.
Annexure 4 sir, page number.
अरे छोड़िए, इसमें तो आपको भी अपने बच्चे को मारने के ऊपर का आरोप लगा हुआ है। ये 119 में कौन सी एफ आई आर है? ये क्यों नहीं बता रहे थे आप?
सर वो हमारे ऊपर 307 लगाया हुआ है कि हमने सर लेकिन हमने
हाँ, तो ये क्यों नहीं बताया कि आपने court premises, court, court, court room के अंदर अपने बच्चे पे अटैक किया है?
सर उसके लिए भी हमने, अ,
कुछ भी हो, ये आपने बहस के अंदर, बहस के दौरान क्यों नहीं बताया?
उसको भी हमने सर 482 में लगाया हुआ है एक एप्लीकेशन हमारी
आपने बहस के दौरान क्यों नहीं बताया कि आपके ऊपर 307 का मुकदमा?
ऑलरेडी हमारी पेंडिंग चल।
मिस्टर काउंसल, आप लोग छुपा के सप्रेस करके बहस करते हैं और जब पूछते हैं तो उसको अवॉइड करते हैं। आपने बहस के दौरान ये क्यों नहीं बताया कि आपके ऊपर भी कोर्ट प्रीमाइसेस के अंदर छोड़िए, न्यायालय कक्ष के अंदर आपने अपने बच्चे पे अटैक किया था?
लॉर्डशिप हमने उसको नीचे रखा था, कोर्ट पर हमारे
कुछ भी हो, न्यायालय कक्ष के, न्यायालय कक्ष के अंदर आपने अटैक किया था और ये रिपोर्ट अब कोर्ट के रीडर के लॉन्च कराई है।
लॉर्डशिप, लॉर्डशिप हमारे ऊपर
सॉरी सर, आपको अपने एक साल के बच्चे से मोहब्बत नहीं है और आप अब कह रहे हो कि कोर्ट का बाबू भी झूठ बोल रहा है।
307 का मामला हमारे ऊपर बनाया गया, हम अपने एक साल के बच्चे को हत्या कर देंगे सर।
होगा, कोर्ट का बाबू झूठ
लॉर्डशिप,
कुछ भी होगा, पढ़ देता हूं मैं सबके सामने। न्यायालय के बाबू दिनेश कुमार उइके द्वारा थाना में प्रधान आरक्षक अनिल गौतम को लाकर प्रस्तुत किया कि माननीय न्यायिक मजिस्ट्रेट प्रथम श्रेणी ब्यौहारी जिला शहडोल के ज्ञापन क्रमांक, ये कोर्ट की कंप्लेंट है, न्यायालय सो एंड सो के माध्यम से लेख किया गया है कि विधिक दांडिक प्रकरण क्रमांक में आवेदिका भारती पटेल द्वारा न्यायालय कक्ष में अपने बच्चे को जान से मारने का कृत्य किए जाने एवं न्यायालय का कार्य बाधित किए जाने के संबंध में अपराध पंजीबद्ध किए जाने का आदेश प्राप्त होने के मुताबिक प्रथम दृष्टया 307 का मुकदमा दर्ज करते हैं। क्या लिखा है उसमें? आवेदिका भारती पटेल द्वारा न्यायालय कक्ष में अपने बच्चे को जान से मारने का कृत्य किए जाने और सॉरी इसमें आज दिनांक को दिनांक सुनवाई हेतु नियत था। सुनवाई के दौरान प्रकरण में प्रकरण की आवेदिका भारती पटेल द्वारा अपने बच्चे की उम्र लगभग एक वर्ष के साथ न्यायालय कक्ष में उपस्थित हुई तथा न्यायालय कक्ष में हल्ला गुहार रोना गाना करते हुए अभद्र व्यवहार किया और अपने नवजात बच्चों को न्यायालय कक्ष में पटक दिया और प्रस्तुतकार की टेबल पर रखा हुआ पेपर वेट उठाकर यह कहते हुए कि बच्चे के कारण ही सारी परेशानी है, आज इसे ही निपटा देती हूँ, तेजी से पेपर में जान से मारने की आशा से बच्चे के सिर में मारने का प्रयास किया, जो बच्चे की कनपटी से होते हुए उसके पीछे फर्श पर जाकर टकराया। यदि पेपर वेट बच्चे के सिर पर लगता तो उसकी मृत्यु हो सकती थी। उस कृत्य बच्चे की हत्या करने के प्रयास का स्वरूप का है। और भारती पटेल द्वारा जो शब्द उच्चारित करते हुए बच्चे के प्रति जो कृत्य और व्यवहार किया वह दर्शाता है कि बच्चे की हत्या करना चाहती थी। ये क्यों नहीं बहस कर रहे थे आप?
लॉर्डशिप ये पेंडिंग चल रहा हमारा,
क्यों नहीं बोला आपने बहस के दौरान?
इसमें हम।
Sorry sir, I have already dismissed. Fine, I will pass a detailed order.
आपको वकीलों के खिलाफ आरोप लगाना है, आपको जज के खिलाफ आरोप लगाना है, आपको अपने बच्चे को मारने का प्रयास करना है, ये आरोप आपके ऊपर लगा हुआ है। क्या बात करते हो यार आप लोग। 119 कॉस्ट इसलिए नहीं लग रही क्योंकि ये एफआईआर की कॉपी आपने लगाई हुई है। अगर खुदा ना खास्ता ना लगाई होती और स्टेट की तरफ से आ जाती तो आपके मुकदमे का क्या होता, फिर भगवान ही मालिक था। परंतु आपने बहस के दौरान इस बात को छुपाया।